नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट की वज़ज से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Oflofine OZ एक brand name है Oflofine OZ tablet के अंदर दो antibiotic दवाओं का combination होता है Oflofine OZ tablet के अंदर salt composition ornidazole 500 mg और ofloxacin 200 mg होता है Oflofine OZ tablet का उप्योग शरीर में bacterial infection और parasitic infection होने पर किया जाता है Oflofine OZ tablet का उप्योग मुख्य रूप से पेट की आतों में infection होने पर और diarrhea होने पर यानि दस्त होने पर Oflofine OZ tablet का उप्योग किया जाता है Oflofine OZ tablet पेट के infection को खत्म करके diarrhea की समस्या को ठीक करती है इसके अलावा फैफरों में infection होने पर दातों या मसूडों में infection होने पर जोडों या हड्डियों में infection होने पर पेशाब में infection होने पर पेट में infection होने पर महिलाओं की वजाइना में infection होने पर और कान नाग गले या तवचा पर infection होने पर भी Dr. Oflofine OZ Tablet को लेने की सला दे सकता है इसके अलावा तवचा पर कोई फोडा फुनसी होने पर तवचा पर कोई घाव होने पर या तवचा पर कोई infection होने पर भी Dr. Oflofine OZ Tablet को लेने की सला दे सकता है शरीर में infection होने पर बुखार हो सकता है इसलिए बुखार होने पर भी Dr. Ophlopine Oz Tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions है, जिनमें आपका Dr. Ophlopine Oz Tablet को लेने की सलाह दे सकता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में ओफलोफाइन ओजेड़ टैबलेट की वज़े से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में ओफलोफाइन ओजेड़ टैबलेट की वज़े से कुछ side effects हो सकते हैं. जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, बधजमी होना, चक्कर आना, भूप कम लगना, मौ का स्वाद खराब होना, तवचा पर रैशेस होना, तवचा पर खु ओफलोफाइन ओजेड़ टैबलेट को कैसे लेना recommended होता है? ओफलोफाइन ओजेड़ टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना recommended होता है. आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर ओफलोफाइन ओजेड़ टैबलेट को दिन में दो बा पसंद आ रहा है. तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. अब हम डिसकस करेंगे कि ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. डाइबिटीज होने पर ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट क बहुत ही सावधानी से दिया जाता है. क्योंकि ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट ब्लड शुगर के लेवल को कम कर सकती है. अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए. क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट की डोज घटानी पड़ सकती है. ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट को केवल उतने समय के लिए ही लेना चाहिए. जितने समय के लिए आपके डॉक्तर ने ओफलोफाइन ओजेड टैबले काम नहीं करेगी और ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इंफेक्शन वापिस आ सकता है इसलिए आपको ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताए गए समय तक पूरा लेना चाहिए प्रेग्नें महिलाओं के लिए ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है अभी इसके बारे में परियाप डेटा अवेलेबल नहीं है कि ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुँचाती है या नहीं इसलिए को लाइक कर दीना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ओफलोफाइन ओजेड टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं